नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ एक बहुत ही स्वादिष्ट, टेस्टी, एकदम अनोखी और बिल्कुल नई सब्जी की रेसिपी। जब भी आपके घरों में अचानक से कोई मेहमान आ जाए या फिर आप रोज़ रोज़ की सब्जी खा कर के बोर हो गए हो तो आप इस सब्जी को बिना कोई झंझट के आसानी से बना कर के तैयार कर सकते हैं। इसे बनाने में भी कम ही टाइम लगता है। तो सबसे पहले पानी में डालेंगे दो तीन प्याज को इस तरह से मोटा मोटा काट करके और साथ में ही डाल देंगे आधा कटोरी काजू और बादाम और इसे हल्का सा उबालेंगे ताकि ये सारे चीज़ हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। तो देखिए हमने यहाँ पर प्याज और बादाम को अच्छे से उबाल लिए हैं। अब एक छन्नी लेंगे और सारे को इस तरह से छान लेंगे और इसे निकाल करके किसी प्लेट में ठंडा होने देंगे। जब ये हल्का सा ठंडा हो जाएगा तब हम यहाँ पर लेंगे एक ग्राइंडर जार और जार में इस तरह से बादाम के छिलके को छील करके डाल देंगे। तो हम यहाँ पर सारे बादाम का छिलका अच्छे से छील कर निकाल लेंगे। इसके बाद इसमें डाल देंगे काजू और प्याज। तो इसमें सारे चीज़ एक साथ ही डाल देंगे और अब जार का ढक्कन लगा करके काजू बादाम को दरदरा पीस लेंगे। इसके बाद गैस पर फिर से एक कढ़ाई या पैन रखेंगे और कढ़ाई में डालेंगे एक चम्मच तेल। यहाँ पर आप घी भी डाल सकते हैं और इसमें डाल देंगे आधा कटोरी काजू और काजू को हल्का सा फ्राई कर लेंगे। तो देखिए हमने काजू को फ्राई कर लिए हैं। अब बचे हुए तेल में डालेंगे आधा चम्मच जीरा और दो तेजपत्ता। अगर आप इसमें और कोई खारे मसाला डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। एक बार फ़ोरन को अच्छे से मिला लेंगे। इसके बाद अब मैं इसमें डाल रही हूँ दो तीन मीडियम साइज़ के टमाटर को बारीक काट करके। तो मैं टमाटर का बीज निकाल करके टमाटर को एकदम बारीक काट ली थी। अब टमाटर को चलाते हुए कुछ देर तक पकाएंगे। तो देखिए यहाँ पर टमाटर हल्का सा सॉफ्ट हो गया है। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। तो मैं इसमें एक चम्मच नमक डाली हूँ। नमक डालने के बाद अब नमक को टमाटर में अच्छे से मिलाएंगे और इसे चलाते हुए थोड़ा देर तक पकाएंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे बाकी का कुछ मसाला ताकि सब्जी और भी ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हो। तो मैं इसमें डाली हूँ दो चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच के करीब डालेंगे इसमें कस्तूरी लाल मिर्च पाउडर या रेगुलर लाल मिर्च पाउडर और साथ में ही डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर। तो मैं यहाँ पर धनिया पाउडर घर का इस्तेमाल कर रही हूँ। अगर आपके पास और कोई मसाले हो तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं सब्जी को और भी ज़्यादा टेस्टी या फ्लेवरफुल बनाने के लिए इसमें डाल रही हूँ आधा चम्मच गरम मसाला। अब इन सारे मसाले को अच्छे से मिलाएंगे। तो मैं मसाला को चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर दो मिनट तक अच्छे से भून ली हूँ। इसके बाद हम इसमें डालेंगे दरदरा पिसा हुआ प्याज और बादाम और अब जार में थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिला करके मसाले में डाल देंगे, क्योंकि जार में जो भी लगा होगा वो भी वेस्ट नहीं होगा। अब मसाले को अच्छे से मिलाएंगे और अब इसको चलाते हुए मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक भुनेंगे। तो इसको इस तरह से चलाते रहेंगे ताकि ये चले ना। दोस्तों, अगर आज की ये छोटी सी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर ले ताकि आपको हर दिन नई नई रेसिपी देखने को मिले। तो मसाले को इस तरह से चलाते रहेंगे और इसे चलाते हुए अच्छे से भुनेंगे। तो हमने यहाँ पर मसाले और दरदरा पिसा हुआ प्याज के पेस्ट को भी अच्छे से भून लिए हैं। अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डालेंगे। तो मैं इसमें दो कटोरा पानी डाल रही हूँ। आप अपने ज़रूरत के हिसाब से पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं या फिर आप इसको बिना ग्रेवी डाले भी बना सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर सब्जी एकदम अच्छे से उबल गया है। अब हम लास्ट में भुना हुआ काजू डाल देंगे। तो लीजिए दोस्तों, आज का हमारा बहुत ही स्वादिष्ट टेस्टी काजू बादाम की सब्जी बनकर तैयार है।